कि डेड़ साल से चल रहा है घूशन तुम्हें अंदासा भी है कि पीरेट्स के पहले दिन मुझे कैसा पीर होता है अब नया क्या होगा साथ गवा को 100% उस नहीं बुलाया होगा सब पत अचल जाएगा एक बार तो तुम भी अपने टेस्ट करवा के देख लो क्या पता कुछ निकली जाएगा ट्रीट्मेंट हो जाएगा और बच्चा फिर सब लोग खुश अरे मुझे क्या होगा अच्छा पासा हट्टा कट्था मर तुम है मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है लोग तो मैं भी तो अच्छी खासी हट्टी कट्टी हो रहत हूं फिर सब लोग राशान पाने लेकर मेरे ये पीछे क्यों पड़ गए है भाई साद्यू बाबा से लेकर वो सबजी मंडी के पीछे वाली गली में जमीन पे बैठने वाला वो उन्नानी बाबा उसका तक टोटका आज माया गया है मेरे उपर याद पिछले महीने वो जो सब खाया था कितनी उल्टिया हुई थी मुझे बुखार तक चड़ गया था अब भी कुछ बागी है यार यार मुझे भी तो चाहिए है ना इसलिए ही तो सब कुछ करती जा रहे हूँ कि शायद कुछ हो जाए पर पर मम्मे जी ना कहीं से भी कुछ भी सुनके आ जाते हैं याद रखना इस बार वो कोई सादू बादू नहीं सिदा वक्ते लेके घर आएंगी हमारे टायवास कराने और उनके सामने आपका मूबीनी को लेगा क्या पता क्या पता आप भी खोश हो रहों मानी मन कि मैं निकली यहां से तो कोई नहीं दोला ना आएकी वो बगल वाले रज्जो जैसी है ना